नमस्कार, मैं Karamveer Singh D S L R nine dot com से, और आज इस वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि SLR क्या होता है और SLR एवं DSLR में क्या फ़र्क है। तो इसके लिए पहले हम समझते हैं कि SLR क्या होता है और फिर हम देखेंगे कि SLR और DSLR में क्या फ़र्क है। तो आइए इसे समझने के लिए हम एक आपको पिक्चर दिखाते हैं और उस पिक्चर के ज़रिए आपको समझाते हैं कि SLR क्या होता है। तो ये पिक्चर आप देख रहे हैं, इसमें नंबर एक पर जो है वो लेंस असेंबली है, जो आप अपने कैमरा के बाहर जो लेंस लगाते हैं वो लेंस है, और नंबर दो पर जो है वो मिरर है, यानी कांच है एक, और ये कांच जो है ये मूव होता है, मूवमेंट को रिफ्लेक्स बोलते हैं, और इससे जो है वो इस कैमरा का नाम आता है SLR, यानी सिंगल लेंस रिफ्लेक्स। यानी ये जो है ये मतलब एक ही लेंस के थ्रू जो है मूवमेंट करता है ये कांच, और इसके थ्रू ही आपकी इमेज खींची जाती है, जो कि स्क्रीन नंबर चार पे रिकॉर्ड होती है। चार जो है वो फिल्म भी हो सकता है और सेंसर हो सकता है, और वही इमेज जो है वो नंबर आठ आपका जो व्यू फाइंडर है या जिसे आई पीस भी बोलते हैं उसमें दिखती है। तो बाहर से लाइट आती है, ये नंबर दो जो है वो अपना मिरर है डाउन पोजीशन में, इससे रिफ्लेक्ट होके ऊपर जाती है। पाँच और छः जो हैं वो फोकसिंग स्क्रीन है और एक कंडेंसिंग लेंस है, तो ये इमेज को हमारे देखने लायक बनाता है। और उसके बाद नंबर सात जो है वो पेंटाप्रिज्म है या पेंटा मिरर है, तो उसमें रिफ्लेक्ट होके, और आठ जो है वो आई पीस है या व्यू फाइंडर है, उसके थ्रू हमको दिखती है। जब हम SLR में जब हम बटन दबाते हैं तो उसमें दो चीज़ें होती हैं। सबसे पहले तो जो ये नंबर दो पर जो आपका जो कांच है, जो मिरर है, वो ऊपर की तरफ उठ जाता है, और उसके बाद नंबर तीन जो है वो आपका शटर है, वो शटर थोड़ी सी देर के लिए खुलता है और इमेज जो बाहर से लेंस के थ्रू जो इमेज आ रही है वो आपके नंबर चार पे जो कि फिल्म होती है SLR में, उस पे रिकॉर्ड होता है। तो इस तरह से SLR काम करता है, यानी जब आप फोटो खींच नहीं रहे हैं, व्यू फाइंडर से देख रहे हैं, तो वो मिरर नीचे रहता है, उसके थ्रू इमेज घूमकर आपकी आंख तक पहुंचती है, और जब आप शटर का बटन दबाते हैं तो मिरर ऊपर उठता है और शटर नंबर तीन भी खुल जाता है और इमेज जो है वो फिल्म पर जो कि नंबर चार पर है उस पर रिकॉर्ड होती है।
तो ये है बेसिक SLR की फंक्शनैलिटी, सिंगल लेंस रिफ्लेक्स, यानी एक ही लेंस के थ्रू आप भी देखते हैं और उसी लेंस के थ्रू जो है वो आपका पिक्चर बनता है, तो इसलिए उसको सिंगल लेंस बोलते हैं। तो आप जो देख रहे हैं वैसा ही आपको जो है वो आपकी इमेज में दिखेगा। तो अगर आपको ब्लर दिख रहा है तो इमेज भी ब्लर आएगी, अगर आपको क्लियर दिख रहा है तो इमेज भी क्लियर आएगी। तो आइए अब समझते हैं कि SLR और DSLR में क्या फ़र्क होता है। तो जैसा आपने इस इमेज में देखा, नंबर चार पर जो है वो एक फिल्म लगी है और SLR और DSLR में पूरा स्ट्रक्चर सेम रहता है, सिर्फ नंबर चार की जो फिल्म है वो DSLR में सेंसर से रिप्लेस हो जाती है। यानी SLR में वहाँ पे जो है वो फोटोग्राफिक फिल्म होती है और DSLR में जो है वो सेंसर होता है। ये जो है ये बेसिक डिफरेंस है। इसके अलावा भी और जो छोटे मोटे जो है वो वो डिफरेंस इन्हीं चीज़ों पे बेस्ड है। जैसे SLR में जो है वो इमेज आपके फिल्म पे रिकॉर्ड होती है, आप मैक्सिमम जो है बत्तीस या छत्तीस जितना आपका रोल अलाउ करता है आप उतनी ही पिक्चर खींच सकते हैं। DSLR में जो है वो सेंसर इमेज को कैप्चर करके और आपके जो SD card या जो भी आपका CF कार्ड, जो भी कार्ड उसमें लगता है उस कार्ड में स्टोर करता है और आप एक बारी में हज़ारों फ़ोटो खींच सकते हैं। तो ये जो है ये मेजर डिफरेंस है। आई होप इस वीडियो से आपको समझ में आया होगा कि SLR क्या होता है, कैसे काम करता है और SLR एवं DSLR में बेसिक क्या फ़र्क है। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी वेबसाइट देखिए D S L R nine dot com. और यदि आपका कोई भी प्रश्न है इसके बारे में या कोई भी फोटोग्राफी के बारे में कोई जनरल कोई क्वेश्चन है या कुछ भी है तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट्स में पूछिए। I will be more than happy to answer them. Thank you.